Hello friends, welcome back to our channel ISC Steno. I am Miss Janvi. आज जो हम करने वाले हैं नया टॉपिक एंड टॉपिक का नाम है आपका diphthongs. थोड़ा सुनने में अजीब सा लग रहा होगा diphthongs, क्योंकि अभी तक किसी ने सुना नहीं होगा ये टर्म, अगर आप पहली बार कर रहे हो तो ठीक है। diphthongs जो होते हैं वो होते हैं आपके वॉवल्स की कजन्स। पहले वॉवल किए थे, 12 वॉवल थे। अब उसके अलावा भी कुछ साउंड्स थी जो कवर नहीं हुई थी, वो हम इसके अंदर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ नोट कर लो कि diphthongs क्या है, टोटल 4 है। यहाँ तक नोट करो पहले। अब इसके बाद नोट करो कि कौन सी कौन सी साउंड्स आती हैं। मैं एक बाय एक करके बताऊंगी आपको। पहली साउंड में बता रही हूँ आपको आई की, इतना नोट करो बस पहले। आई वर्ड आपको याद आ रहा होगा कि हमने थर्ड प्लेस में किया था, शॉर्ट आई किया था, जैसे इफ किया था, बिट किया था। वो जो आई किया था आपने, वो साउंड किसकी दे रहा था, ई की दे रहा था। जैसे इफ है तो ई की साउंड आ रही थी, पर जो ये वाला आई है वो आई की ही आवाज़ देगा। जैसे टाई हो गया, लाई, शाई, ये सब क्या है, ये डिप्थोंग वाली आई वाली साउंड है, इसके अंडर आएगी। अब सिंपल सी बात है, अगर आई आ रही है तो इसके लिए कोई सिंबल भी होगा जिससे रिप्रेजेंट किया जाएगा। तो सिंबल जो यूज़ करते हैं इसके लिए वो we mark का यूज़ करते हैं, ऐसे। ये आई का सिंबल है, ये आपकी लाइन है, लाइन से ऊपर ही बनेगा। अगर लाइन से ऊपर बन रहा है तो मतलब क्या हुआ, फर्स्ट प्लेस है। यानी इससे हमें ये पता चला कि जो आई है आपका वो फर्स्ट प्लेस वॉवल की कैटेगरी को बिलोंग करता है। तो साइड में लिख लो यहाँ पे फर्स्ट प्लेस। अब फर्स्ट प्लेस मतलब जिस जिस वर्ड में आई की आवाज़ आएगी, मतलब ऐसा वर्ड जिसमें आई सुनाई दे रहा है, आई दिख भी रहा है, हो सकता है आई स्पेलिंग में ना दिखे बट साउंड आए, ठीक है। तो अगर आई की आवाज़ आ रही है आपको तो उसमें आप क्या करोगे, आप वी वाला साइन लगाओगे और उस वर्ड को जो है हवा में बनाओगे। क्यों? क्योंकि आई जो है फर्स्ट प्लेस का वॉवल है। एग्जाम्पल मैं दिखा रही हूँ आपको। जैसे वर्ड हो गया टाई, ट और आई दिख रहा है, ट और आई, आवाज़ किसकी आई, ट और आई की आई, ई की तो नहीं आ रही, जैसे if bit में थी नहीं आ रही, आई की आवाज़ है, मतलब आप टी जो है अब आप हवा में बनाओगे, टी हवा में, टी के बाद आई है तो बाद में क्या है, ये आपका साइन आ जाएगा आई को रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। इसी तरीके से एक और वर्ड ट्राई करो, लाई। ये वर्ड मैंने इसलिए दिया because सबसे ज्यादा प्लेसिंग की गड़बड़ इसी में होती है, लाई में, ठीक है। बनाओ। अब ल और आई की आवाज आ रही है, ठीक है, लाई में। अब एल क्या है, नीचे से ऊपर बनेगा। आधे बच्चे क्या करते हैं, यहाँ बना देते हैं, यहाँ नहीं बनेगा क्योंकि ये नीचे से स्टार्ट हुआ था, तो फर्स्ट प्लेस यानी इसकी ये हो गई, और एल के बाद है आई, तो एल के बाद क्या है, आई का साइन आ जाएगा। ये क्या हो गया, लाई आपका। वर्ड ट्राई करो एक और, शाई, श और आई, ये बनाओ।
अब शाई में तुम्हें स्पेलिंग में यहाँ वाई दिख रहा है, आई तो स्पेलिंग में दिख नहीं रहा। मैंने क्या बोला, आपको जो साउंड आएगी आई की, बस उसी के बेसिस पे आप ये वाला साइन बनाओगे यहाँ पे, ठीक है। तो श और आई यानी SH बना, और SH के बाद आई है, SH के बाद आई है, ये आ जाएगा साइन आपका शाई। नोट कर लो एक बारी। नेक्स्ट वर्ड ट्राई करो, डाई। डाई बनाओ ये वर्ड। अब डाई वर्ड में क्या है, ड और आई, तो यानी बस डी और आई की साउंड आ रही है, ई की तो कोई साउंड ही नहीं है, यानी बस डी और आई बनेगा आपका। तो डी बनाया, डी के बाद है, डी के बाद है, फर्स्ट प्लेस में आई का मार्क आ जाएगा, डाई। नोट कर लो। इसके बाद और वर्ड जरूर बनाओ। एक हो गया बाय और दूसरा हो गया BUY, BUY bye. बनाओ ये दोनों वर्ड्स एक बारी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स पे नीचे पूछ लेना, ठीक है, मैं क्लियर कर दूंगी। अब बाय दोनों में क्या है, ब और आई की साउंड आ रही है, तो बी बना और बस आई, ठीक है, फर्स्ट प्लेस पे, क्योंकि आई क्या है, फर्स्ट प्लेस वॉवल है, और नीचे वाले बाई में क्या है, ब और आई, इसमें भी सेम है, तो ये सेम बना। तो इससे कंक्लूजन क्या निकला कि चाहे बी वाई बाई दिया हो, मतलब बाय बाय वाला बाय, या BUY दिया हो खरीदने वाला बाय, दोनों में क्या होगा, एक ही आपका बनेगा। बस आपको सेंटेंस से आइडेंटिफाई करना है कि वो खरीदने की बात कर रहा है या वो जाने वाला बाय कर रहा है, ठीक है। तो कंक्लूजन में क्या लिखेंगे कि ये चाहे BY bye है चाहे BUY bye है, दोनों के लिए सेम ही साइन बनेगा, कौन सा, ब और आई। यहां तक नोट करो। नेक्स्ट बनाओ इसके बाद, नेक्स्ट वर्ड लिखो टाई, फिर बनाओ टाइप। ये दोनों वर्ड्स ट्राई करो। क्या वर्ड दिया है, टाई, ट और आई, तो यानी टी हवा में, टी हवा में और टी के बाद आई, टाई। उसी तरीके से है टाइप, ट आई और प, यानी टी और पी दो स्ट्रोक्स बन रहे हैं। पहले ज्वाइनिंग बना लेंगे टी और पी, टी के बाद आई की आवाज़ है, टी के बाद है, तो यहाँ पे साइन आ जाएगा, टाइप। बच्चों को ये टॉपिक थोड़ा मुश्किल लगता है, इसीलिए मैंने इसे बहुत सिंप्लीफाई करके बता दिया है। अब आप बस स्टेप बाय स्टेप चलना, पहले इतना समझो, फिर इसके आगे का टॉपिक ईजी है, परेशानी नहीं होगी, बस प्रैक्टिस कर लेना जैसे जैसे मैं बता रही हूँ आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट बनाओ लाइक। बुक में जो है वर्ड्स कम दे रखे हैं ग्रीन वाली बुक में, तो मैं आपको एडिशनल वर्ड्स दे रही हूँ ताकि एकदम कंसेप्ट क्लियर हो जाए आप लोगों का, ठीक है। लाइक बनाओ, फिर बनाओ माई, बना लिया, ठीक है। लाइक है ल आई और क, यानी एल और के बना, एल के बाद है, एल के बाद है, आई का साइन आ गया, लाइक, ठीक है। माई, म और आई, यानी एम हवा में, एम के बाद आई, माई। नेक्स्ट वर्ड बनाओ वाइड, फायर, ये वर्ड्स ट्राई करो, वाइड और फायर। वाइड में क्या है, व आई और ड, यानी डब्ल्यू बना, डी बना, डब्ल्यू के बाद आई है, डब्ल्यू के बाद है, आई का साइन यहाँ पे हवा में बनेगा क्योंकि फर्स्ट प्लेस है आई, इसलिए। फिर है फायर, फ आई और अर, एफ और आर, एफ के बाद आई है, एफ के बाद है, तो ये ऐसे फायर। नेक्स्ट बनाओ एडमायर, एडमायर। फिर बनाना फाइव, फाइव। अच्छा, जो आपका last SSC grade C and D का एग्ज़ाम हुआ था मंडे को 15 नवंबर को, उसका एनालिसिस मैंने डाल दिया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो एक बार वीडियो को देख लेना, ठीक है। उसके अंदर मैंने क्वेश्चन सारे डिस्कस कर दिए हैं जो सुबह और शाम वाली शिफ्ट में आए थे, तो वो एक बार ही नोट कर लेना, ठीक है। और अगर आप में से कोई है जो दे के आया है और एग्जाम में लाइक हमने कुछ क्वेश्चन हमसे मिस हो गए हैं, तो आप नीचे प्लीज़ कमेंट करके बता देना, इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, मैं उसको ऐड कर लूँगी क्वेश्चंस को, ठीक है। बनाओ एडमायर, एडमायर में क्या है, ए फर्स्ट प्लेस का, ड माई आई। अब स्टार्टिंग का वॉवल क्या है, फर्स्ट प्लेस का आ रहा है और आई भी फर्स्ट प्लेस का है। हमें एक चीज़ देखनी है कि जो भी स्टार्टिंग का वॉवल रहेगा वही डिसाइड करेगा प्लेसिंग क्या है, बाकी उसी के अकॉर्डिंग बनता है। अब स्टार्टिंग का ए जो था फर्स्ट प्लेस का था, तो डी एम और आर स्ट्रक्चर बना। डी से पहले ए है, ए का डॉट, ए ड माई आई, ए क्योंकि आई फर्स्ट प्लेस का है इसलिए एम की फर्स्ट प्लेस पे और बाकी का र, एडमायर। नोट कर लो। फिर है फाइव। फाइव में क्या है, फ आई और व, तो यानी एफ और वी बना। एफ के बाद आई है, एफ के बाद है, तो आई का ये साइन यहाँ आ जाएगा, फाइव। नेक्स्ट बनाओ नाइफ, रिटायर, ये वर्ड्स ट्राई करो, रिटायर। नाइफ वाले वर्ड में क्या है, आवाज क्या आ रही है, न आई और फ, के लिखा है स्पेलिंग में पर साउंड नहीं आ रही, यानी के जो है साइलेंट है, खाली न आई और फ यानी एन और एफ बनेगा आपका, ठीक है। तो यानी हमने बनाया एन और एफ, एन के बाद आई है, एन के बाद आई है नीचे, तो फर्स्ट प्लेस पे आई का साइन बन जाएगा। फिर है retire, retire, E second place वाला है और ये आई डिप्थोंग फर्स्ट प्लेस वाला है। क्योंकि स्टार्टिंग का वॉवल सेकंड प्लेस वाला था, इस वजह से स्ट्रोक जो है सारा नीचे बनेगा, बाकी आई फर्स्ट प्लेस पे बन जाएगा, ठीक है। जैसे रिटायर में क्या है, री ट और आर के बाद ई है, ई का डॉट, टाई के बाद आई है, आई का डिप्थोंग और ये र, रिटायर। नेक्स्ट बनाओ अलाइव, चाइना, बनाओ ये वर्ड्स। अब नेक्स्ट वर्ड क्या है, अलाइव। अलाइव में अ वाला आ रहा है फर्स्ट प्लेस वाला, फिर एल के बाद आई तो ये है ही है डिप्थोंग फर्स्ट प्लेस का, तो यानी पहले एल और वी बनाया, एल से पहले अ था, एल से पहले था तो यहाँ लगा, एल के बाद आई है, एल के बाद है तो ये फर्स्ट प्लेस पे आई का डिप्थोंग लग गया, अलाइव बन गया, ठीक है। फिर दिया है चाइना, च आई और ना, आई डिप्थोंग फर्स्ट प्लेस का, ना आ भी फर्स्ट प्लेस का, तो यानी CH और एन बना, CH के बाद आई है चाई, ना के बाद आ, चाइना। नोट कर लो ये।
I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा एकदम। मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे दिए आप लोगों को। अब नेक्स्ट साउंड स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। आई वाला कंप्लीट हो गया, अब अगली साउंड आ रही है। अगली साउंड जो आ रही है उसके स्पेलिंग होते हैं OI। इसे हम ऑय बोलते हैं हिंदी में। साउंड क्या देंगे? ऑय। साइन बनेगा इसका ग्रेटर दैन वाला, और ये भी फर्स्ट प्लेस को ही बिलोंग करेगा, यानी ये भी हवा में ही बनेगा आपका। नोट कर लो इतना। अब जैसे वर्ड ऑय वाले कौन से हो गए? बॉय हो गया, इंजॉय, अलॉय, ऑय सुनाई दे रहा है, ठीक है, ये सारे वर्ड्स हैं। तो पहला स्टार्ट बॉय से ही कर लेते हैं, बॉय। अब ब के बाद ऑय है तो यानी बी बना। अब ऑय भी क्या है? फर्स्ट प्लेस है, यानी हवा में ही रहेगा, और फर्स्ट प्लेस पे ये ऑय का साइन बना देंगे। साइन छोटा सा ही बनेगा, बड़ा मत कर देना, छोटे साइज का बनेगा, ग्रेटर दैन का, ठीक है। बनाओ ये, फिर बनाओ जॉय, ये वर्ड बनाओ। अब जॉय में क्या है? ज और ऑय, तो यानी ज के बाद ऑय, जे हवा में, क्योंकि एक सिंगल ही साउंड है तो जे के बाद ऑय का साइन यहाँ पे, जॉय। फिर ट्राई करो अलॉय, अलॉय। अलॉय में क्या है? अ फर्स्ट प्लेस का है, उसके बाद ऑय का फर्स्ट प्लेस का साउंड आ रहा है, क्योंकि स्टार्टिंग का वॉवल फर्स्ट प्लेस था, इससे सारा ही फर्स्ट प्लेस ऊपर बनेगा। तो एल बनाया, एल से पहले अ की साउंड, एल के बाद ऑय, अलॉय, ठीक है। नेक्स्ट ट्राई करो इंजॉय, काफी कॉमनली यूज होता है वर्ड ये वाला, बना के देखो पहले खुद से। इंजॉय में क्या है? ई क्या है? सेकंड प्लेस है। एन से पहले क्या हुआ? सेकंड प्लेस का आ गया, जे के बाद ऑय आपका फर्स्ट प्लेस का है। क्योंकि स्टार्टिंग का वॉवल सेकंड प्लेस का है इसलिए सारा स्ट्रोक लाइन पे बनेगा, बाकी मात्रा अपने अकॉर्डिंग प्लेसिंग के वाइज लग जाएगी, ठीक है। एन है और जे है, एन और जे बना। अब ई का आ गया सेकंड प्लेस पे, मिडल में लगा, जे के बाद ऑय यहाँ पे, इंजॉय। नेक्स्ट वर्ड ट्राई करो, टॉयल, कॉय, COY, coy, ये वर्ड ट्राई करो।
ट, ऑय और ल दिया है, टॉयल। कॉय में क्या है, क और ऑय, साउंड जो आ रही है बस उतना ही बनेगा। ट, ऑय और ल, तो यानी टी और एल, टी के बाद ऑय है, ऑय आपका डिप्थोंग वाली साउंड दे रहा है तो ये ऐसे बन जाएगा, और बाकी का ल, टॉयल। फिर क्या दिया है, कॉय, क के बाद ऑय की साउंड यानी के बना, के के नीचे फर्स्ट प्लेस पे ऑय का साइन बन जाएगा, ये हो गया कॉय। इसके बाद बनाओ अगला बॉयल, ये बनाओ, इसी से रिलेटेड बनाओ बॉयलर, बॉयलर बनाओ। अब बॉयल है, ब, ऑय और ल, तो बी और एल का स्ट्रोक बना, बी और एल का, बी के बाद ऑय की आवाज आ रही है, ऑय का साइन ऐसे, बॉयल, ठीक। फिर है बॉयलर, ब, ऑय और लर, यानी बी, एल और आर बना डाउनवर्ड, बी के बाद ऑय है, बी के बाद है ऑय, ल के बाद अ, ई का लाइट डॉट आएगा, बॉयलर। नोट कर लो। I hope ये दो साउंड्स क्लियर हो गई है। पहले आई करी थी, फिर ऑय किया है, अब अगली साउंड पे चल रहे हैं, ठीक है। अगली साउंड आ रही है आऊ की, इसे रिप्रेजेंट करेंगे उल्टे वी से ऐसे, और आऊ की साउंड जो है थर्ड प्लेस को बिलोंग करती है, थर्ड प्लेस, ठीक है। जैसे लाउड, आउट, काउच, आऊ सुनाई देगा यहाँ पे, वो क्या है, थर्ड प्लेस की साउंड है। पहला वर्ड ट्राई कर लेते हैं, लाउड। खुद से ट्राई करो फिर मैं बताऊंगी। अब लाउड में क्या है, ल, आउ और ड। हमें थर्ड प्लेस वॉवल का पता है कि जब भी दो स्ट्रोक्स होते हैं तो जो भी साउंड होती है वो अगले स्ट्रोक की थर्ड प्लेस पे लगती है और उसके बिफोर लगती है हमेशा। ये हमने किया था थर्ड प्लेस वॉवल में, तो सेम चीज इसके साथ होगी। जो आऊ की आवाज है वो कहाँ गई, डी की थर्ड प्लेस पे, और क्योंकि डी से पहले दिया है स्पेलिंग, डी से पहले स्पेलिंग है तो पहले ही लगेगा, यानी एल और डी, एल के बाद आऊ है, कहाँ गया, डी की third place, first second third, D से पहले, तो यहाँ पे ऐसे लाउड। आऊ को हमने कैसे रिप्रेजेंट किया, उल्टे वी से रिप्रेजेंट किया, ठीक है। एक और वर्ड ट्राई करो, आउट। इजी है काफी, बस कंसेप्ट समझ लो हो जाएगा, कुछ नहीं है इसमें।
आउट में क्या है, टी से पहले आउ की आवाज आ रही है, यानी खाली टी बना। अब सिंगल स्ट्रोक केस में क्या बताया था कि जब एक ही लेटर होता है थर्ड प्लेस में तो हमेशा उसी की थर्ड प्लेस पे लगती है, बिफोर आफ्टर देख के, ठीक है। अब ये टी से पहले है यानी आउ की मात्रा कहाँ आई, यहाँ आई, आउट, क्योंकि फर्स्ट सेकंड थर्ड पहले तो यहाँ आ गया आउट। इसी के नीचे बनाओ काउच, ट्राई करो। काउच में क्या है, क आउ और च, आउ का गया CH की थर्ड प्लेस यानी के और CH। अब CH की थर्ड प्लेस कौन सी हुई, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उससे पहले दिया है तो ये यहाँ पे आ जाएगा काउच। सेम रूल फॉलो करेगा थर्ड प्लेस वाला, बस उसी के अकॉर्डिंग लगा देना अगले स्ट्रोक पे। मैं हटा रही हूँ और वर्ड्स दे रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट ट्राई करो काउंटी, ये ट्राई करो काउंटी, लाउंज, ये दो वर्ड्स बनाओ। काउंटी में क्या है, क आउ न और टी, यानी के एन और टी का बनेगा स्ट्रक्चर, के एन और टी। अब आउ का गया एन की third place, first second third N से पहले यहाँ पे, और टी के बाद वाई का डॉट, काउंटी। दिखने में काफी बड़ा लग रहा था बट बनाने में देखो कितना इजी है, काउंटी। नेक्स्ट देख लो लाउंज। लाउंज में क्या है, ल आउ न और ज, यानी एल एन और ज। आउ का गया एन की थर्ड प्लेस पे, यानी यहाँ पे लाउंज। ये थर्ड वाली साउंड भी हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमने क्या क्या कवर कर लिया, हमने किया आई, टाई लाई वाला, फिर हमने किया आपका ये ऑय वाला किया था इससे पहले, टॉय अलॉय एंजॉय, फिर थर्ड किया आओ की साउंड, आउट हो गया, लाउंज हो गया, काउंटी हो गया। अब लास्ट साउंड की तरफ चल रहे हैं, ठीक है। मैं एग्जाम्पल्स आपको इसीलिए करा रही हूँ, ज़्यादा ज़्यादा करा रही हूँ ताकि माइंड में बैठ जाए कि कौन सी मात्रा कहाँ लगेगी, क्योंकि बुक में जो है थोड़े से एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, ठीक है। फिर डायरेक्ट जब एक्सरसाइज पे जंप करते हो ना तो प्लेसिंग समझ नहीं आती कि ऊपर लगाऊँ नीचे लगाऊँ कौन सा वॉवल है, ठीक है। अब एकदम ना परफेक्टली बैठ गया होगा दिमाग में। नेक्स्ट आ रही है लास्ट साउंड आपकी यू की।
अब यू तो आपने कहा, सोचोगे कि भाई ये तो हमने सेकंड प्लेस में कर लिया है, पर जो वो यू था वो अ की आवाज़ दे रहा था। किसकी दे रहा था? अ की आवाज़ दे रहा था। जैसे अप हो गया, अस हो गया, ये आवाज़ दे रहा था अ की। ये यू जो है ये यू की ही आवाज़ देगा। क्या देगा? यू की ही आवाज़ देगा। और रिप्रेजेंट कैसे होगा? उल्टे यू से, ऐसे एन कह सकते हो इसको। यू को जब उल्टा कर देते हो तो क्या बन जाता है? एन बन जाता है। तो यू किससे रिप्रेजेंट हो रहा है? इससे उल्टे यू से। और ये भी थर्ड प्लेस ही है, थर्ड प्लेस, ठीक है। अब हमने क्या देखा कि जो स्टार्टिंग के दो वॉवल थे आई और आपका ऑय, वो क्या थे? दोनों फर्स्ट प्लेस थे। जो लास्ट के दो की है आओ और यू, ये दोनों थर्ड प्लेस है। इससे क्या कंक्लूजन मिली कि डिप्थोंग के अंदर आपका सेकंड प्लेस वाला कोई भी साइन नहीं है, यानी सिर्फ फर्स्ट और थर्ड ही है, तो सेकंड प्लेस की कोई जगह ही नहीं है इसमें, ठीक है। तो दो फर्स्ट के होंगे और दो थर्ड के होंगे जो हमने कवर किए हैं अभी। अब यू वाला वर्ड देखो, जैसे हो गया ट्यूब। सो हमारा वर्ड क्या था? ट्यूब। अब ट्यूब में क्या होगा? टी और बी लाइन काट के, क्योंकि you third place है, यू का आ गया बी की थर्ड प्लेस पे और बी से पहले, तो बी से पहले बनेगा। बी की third place first second third, B से पहले ये यू, ये हो गया आपका वर्ड ट्यूब, ठीक है। इसी तरीके से ट्राई करो एक और word duty, D U T, duty बनाओ। अब इसमें क्या है, यू का आ गया टी की थर्ड प्लेस पे और टी से पहले, यानी डी बना लाइन काट के और लाइट में टी बना, टी से पहले यू है, टी से पहले यहाँ यू लगेगा और टी के बाद वाई का डॉट, ये हो गया ड्यूटी। दूसरा वर्ड ट्राई करो क्यूब। फिर एक और वर्ड बनाओ ब्यूरो। ये दो वर्ड्स ट्राई करो, ब्यूरो और क्यूब। फिर इसके बाद जो है मैं आपको जो बाकी का चैप्टर पढ़ा है वो समझा दूंगी, ठीक है। अब क्यूब में क्या है, क यू और ब, यू का आ गया बी की थर्ड प्लेस यानी के और बी, बी की third place first second third, यहाँ पे क्यूब। फिर है ब्यूरो, ब यूरो, you का आ गया आर पे, यानी बी बना और आर बना, यू का डिप्थोंग और आर के बाद ओ का डैश, ब्यूरो। नोट कर लो। सो हमारी ये चार साउंड्स जो है खत्म हो गई हैं। अब जो बुक में दिया हुआ है ज्वाइनिंग ऑफ diphthongs दिया हुआ है, ट्राइफोन कंसेप्ट दिया हुआ है, abbreviated w दिया हुआ है, वो सब मैं अभी समझा रही हूँ, ठीक है।
अब आपका टॉपिक है जॉइंट diphthongs, ठीक है। हेडिंग डाल लो, जॉइंट diphthongs. अब जॉइंट diphthongs में क्या हो रहा है कि जो डिप्थोंग थे आई, ऑय, आई और यू, इनको हम जोड़ के बना रहे हैं। मोस्ट केसेस में कहाँ जोड़ रहे हैं, जहाँ पे डिप्थोंग पहले आ रहा है स्ट्रोक के या फिर लास्ट में आ रहा है। अगर मिडल में आएगा तो ज्वाइन नहीं करेंगे, सिर्फ स्टार्टिंग और एंड में ज्वाइन हो रहा है कुछ केसेस में। तो बुक में जैसा दिया हुआ है वैसे ही करना है, अपनी तरफ से अलग मत करना और अलग करके मत बनाना क्योंकि टाइम लगता है, तभी ज्वाइनिंग सिखा रहे हैं, ठीक है। जैसे पहला वर्ड यहाँ पे दिया हुआ है आइटम। अब आइटम में मैंने क्या बोला आपको, जो स्टार्टिंग में आपके डिप्थोंग दिए टी से पहले है, टी से पहले स्टार्टिंग में है तो कंबाइन हो जाएगा इसमें। कैसे, आई, ट और म, आइटम। अब बनाने में कन्वीनियंट था तो साथ ही जोड़ दिया हमने, ठीक है। इसी तरीके से दिया हुआ है आइडल। अब आइडल में क्या है, डी से पहले स्टार्टिंग में है तो स्टार्टिंग में आई, डी और एल, आइडल। नोट करो। वैसे एक और वर्ड दिया हुआ है नाय, न और आई, एंड में आ रहा है साउंड I का, न और आई, तो यहां भी जोड़ देंगे। कैसे, न और आई, नाय। फिर एक और वर्ड लिख लो ड्यू, DEW due, तो डी और ये you, due. ये क्या हो गई, ज्वाइनिंग हो गई। मोस्ट केसेस में क्या है, स्टार्टिंग में और यहाँ पे तुम्हें एंड में दिख रहा है, तो इन केस में ज्वाइन करते हैं हम लोग, ठीक है। अब इसके आगे अगला टॉपिक नोट करो। नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है आपका 34 पॉइंट जो दिया है यू के ऊपर, कि जो यू है इसे कई बार हम ऐसे घुमा के भी बना देते हैं। क्यों, इजी ज्वाइनिंग के लिए। इजी ज्वाइनिंग के लिए क्या है, यू को ऐसे घुमा देते हैं। जैसे वर्ड दिया है वैल्यू, वैल्यू में व, एल, ल और यू, तो वी, एल और ये यू ऐसे वैल्यू। या बनाना कन्वीनियंट था इसीलिए घुमा दिया है, ठीक है। वैसे ही आर्ग्यू वर्ड है, आ, र, ग और you, argue. Note कर लो एक बारी। एक और वर्ड ट्राई कर लेना, न्यू, न और you, new. ये सब क्या है, इजी ज्वाइनिंग के लिए यू को थोड़ा सा घुमा दिया है, बस यही टॉपिक है इसमें, ठीक है।
अब इसके बाद है triphones, जो सबसे ज़्यादा बच्चे इसमें तंग होते हैं ट्राइफोन टॉपिक में। और तंग होने की इसमें कोई बात है नहीं, आराम से समझो, हो जाएगा। ट्राइफोन वर्ड से क्या पता चल रहा है? ट्राई, ट्राई मतलब तीन, मतलब इसका मतलब होता है कि जब डिप्थोंग के बाद, डिप्थोंग दो होता है, डिप्थोंग के बाद अगर कोई वॉवल आता है, डिप्थोंग के जस्ट बाद अगर कोई वॉवल आता है तो उसे टिक से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? टिक से रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे करते हैं? जैसे वर्ड है डायरी, मैं आपको बड़ी इमेज बना के दिखा रही हूँ यहाँ पे, डायरी वर्ड है, ठीक है। अब आई क्या है? डिप्थोंग है, आई के तुरंत बाद वॉवल आ गया। रूल ने क्या बोला कि डिप्थोंग के बाद अगर वॉवल आएगा तो उसे टिक से रिप्रेजेंट करेंगे, राइट। तो ड आई, आई के बाद ए आ रहा है, तो पहले हम डी और आर बना दिया, ये स्ट्रक्चर रेडी हो गया, वाई का डॉट। आई कैसे बनता है? ऐसे बनता है, ठीक। जहां पे ये खत्म हो रहा है, ये इमेज कैसी है? मिरर इमेज ऐसी है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इसी के ऑपोजिट एक टिक बना देंगे नीचे की तरफ। जो ये इमेज होगी इसकी ऑपोजिट इमेज बनेगी टिक में। यही है बस आपका ट्राइफोन। एक और वर्ड देखो, लॉयल। ऑय के बाद ए आ रहा है, ऑय क्या है? डिप्थोंग है, उसके बाद वॉवल आ रहा है, यानी एल और एल बना। ऑय कैसा बनता है? ऐसा। अब ये ऐसा है तो उसकी मिरर इमेज कैसी होगी? नीचे जाएगी, ये ऐसे हो जाएगा। ये क्या हो गया? लॉयल। ये जो टिक है ये वाला, ये ए को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, नोट कर लो। आप इसे थोड़ा ऐसे भी बना सकते हो, मैं मिटा के दोबारा बना देती हूँ ऊपर करके, काफी नीचे हो गया था ये। और ये ऐसे और ये ऐसे ऑपोजिट में, ठीक है। एक और वर्ड आऊ वाला ट्राई कर लो, टावल। OW क्या है? डिप्थोंग है, उसके बाद वॉवल आ रहा है, तो आपका टी और एल बना। आऊ का साइन कैसा होता है? ऐसा होता है। ये ऐसा है तो उसका ऑपोजिट ऐसे आ जाएगा, ये ई को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये हो गया टावल, ठीक है। अगर डाउट है तो कमेंट करके वीडियो के नीचे पूछ लेना, या फिर टेलीग्राम ग्रुप में पूछ लेना। ISC steno के नाम से मिल जाएगा आपको ग्रुप जो है, दो ग्रुप्स मिलेंगे, दोनों में ऐड कर लेना। एक में डाउट क्लियर करती हूँ मैं, एक में नोटिफिकेशंस आती है, ठीक है। नेक्स्ट देखो टॉपिक जो आ रहा है, नेक्स्ट टॉपिक है आपका abbreviated W.
मैंने शॉर्ट में हेडिंग डाल दी है abbreviated W। W के बाद जब भी KGMR आएगा, W के बाद जब भी KGMR वाला स्ट्रोक आएगा तो आपका जो W बनेगा, अब कैसा बनेगा, ऐसा उल्टा C वाला W ऐसे बनेगा। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, W। पहले W कैसे सीखा था, ये टिक वाला सीखा था बचपन में जो सीखा था थोड़े दिन पहले। अब कैसा आ रहा है, ऐसा आ रहा है। किन वर्ड के साथ, KGMR अगर W के बाद आता है। आप लोग सोच रहे हो कि भाई इतना सब हम कैसे याद करें, क्योंकि काफ़ी चीज़ें अब मॉडिफाई हो रही हैं। इसमें याद कुछ नहीं करना, बस कंसेप्ट को समझना और बनाना है। जब खत्म होगा आपका ये स्टेनो का पार्ट, आपको ऑटोमेटिकली बस वो वर्ड बनेगा। वहाँ रूल कोई याद नहीं करता कि भाई W के बाद क्या आया, वो ऑटोमेटिकली प्रैक्टिस इतनी हो जाती है कि आपका हाथ चलता है वहाँ पे बस, ठीक है। जैसे वीक है, W के बाद क्या आ रहा है, K आ रहा है। W के बाद K आ रहा है, तो मतलब W कैसा बना, ऐसा बना। अब थर्ड प्लेस है तो लाइन पे रहेगा W और ये K और ये E का डॉट, वीक, ठीक है। वैसे एक और वर्ड लिख लो, वियर, WEAR, wear. E क्या है, सेकंड प्लेस है, तो W और R और E का डॉट, वियर। नोट कर लो। बस सिर्फ इन्हीं लेटर्स के लिए रहेगा, जब KGMR आएगा तभी W ऐसा बनेगा, वरना नॉर्मली क्या है, अभी अगला केस में बता रही हूँ मैं आपको, ठीक है। लास्ट केस आ रहा है कि आपका W जो सीखा था आपने, ये टिक वाला, ये कहाँ यूज हो रहा है। अगर पहले वॉवल है फिर W है, क्या है, W से पहले अगर वॉवल है तो ये टिक वाला W होगा। नोट करो इसे, W से पहले वॉवल हुआ तो क्या हुआ, टिक वाला W। कैसे, जैसे अवेक है, अवेक में क्या है, W से पहले वॉवल है, बट आपने देखा W के बाद तो K भी दिया हुआ था जो पहले रूल किया। अब उस रूल को इग्नोर कर देंगे, पहले क्योंकि वॉवल दिया था इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, W ये बनेगा, यानी अ, वे और क, अवेक, ठीक। वैसे ही अवेयर, अवेयर में क्या है, W से पहले वॉवल है, बाद में R है, क्योंकि उस पर क्या था, KGMR दिया था, बट उसे इग्नोर किया क्योंकि स्टार्टिंग में वॉवल आ रहा है, तो ये नॉर्मल ऐसे ही बनेगा, अवेयर। Are इसमें अपवर्ड ही जाएगा क्योंकि अपवर्ड स्ट्रोक के बाद आपका आर क्या होता है, अपवर्ड ही बनता है, रूल है ये, ठीक है। सो ये हमारा टॉपिक जो है कंप्लीट हो गया है। पूरी वीडियो को दोबारा से देखना, इसके नोट्स बना लेना, मैंने बहुत सिंप्लीफाई करके आप लोगों को बताया है। अगर कोई डाउट हो रहा है तो कमेंट कर देना या टेलीग्राम ग्रुप पे टेक्स्ट कर देना मुझे, ठीक है, मैं बता दूंगी आप लोगों को। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you.